धन स्वतंत्रता की भावना जागृत करता है। किसी भी चीज़ के स्वामित्व का अर्थ उसके अस्तित्व पर पूर्ण नियंत्रण से लिया जाता है। जब हम ज़मीन का एक टुकड़ा खरीदते हैं तो सोचते हैं कि हम उसके मालिक हैं, यद्यपि ज़मीन का अस्तित्व लगातार मालिक के न रहने के बाद भी रहेगा। ऐसे में हम उस चीज़ के मालिक कैसे हो सकते हैं जो हमारे बाद भी लगातार रहती है। धन हमें यह विचार भी देता है कि हम ताकतवर हैं और स्वतंत्र हैं। यह विचार हमें इस तथ्य के प्रति अंधा करता है कि हम परस्पर निर्भरता की दुनिया में रहते हैं। हम किसानों, बावर्चियों, वाहन चालकों, आसपास के कई लोगों की सेवाओं पर निर्भर रहते हैं। यहाँ तक कि एक कुशल सर्जन भी अकेले ऑपरेशन नहीं कर सकता, वह दूसरों पर निर्भर करता है क्योंकि हम उनकी सेवाओं के लिए भुगतान करते हैं। यदि देखा जाए कि लोग धन के साथ इतने घमंडी क्यों हो जाते हैं तो हम पाएंगे कि ऐसा इसलिए होता है कि क्योंकि धन स्वतंत्रता की भावना को जागृत करता है। दूसरी तरफ दूसरी तरफ निर्भरता की जानकारी व्यक्ति को विनम्र बना देती है। स्वतंत्रता की झूठी भावना द्वारा मानवता के आधारभूत गुण को दूर कर दिया गया है। कुछ लोग धन को ही तमाम बुराइयों के लिए दोषी मानते हैं, कुछ और दूसरे दूसरे भी हैं जो इसे शैतान मानते हैं। जिस प्रकार धन का स्वामित्व अहंकार लाता है, उसी प्रकार नकारना किसी को दम्भी बना देता है। कुछ लोग जो धन का त्याग कर देते हैं, अपनी गरीबी <clears throat> अपनी गरीबी में भी संवेदना प्रदर्शित करने के गर्व में रहते हैं। हालांकि प्राचीन ऋषि ऋषि धन या माया के देवत्व का अंग मानकर सम्मान करते थे और इसके भ्रम के बंधन से दूर रहते थे। वे जानते थे कि जब हम किसी को चीज़ को नकारते या द्वेष करते हैं तब हम उससे आगे नहीं बढ़ सकते। वे धन का सम्मान करते हुए इसे नारायण की पत्नी देवी लक्ष्मी का स्वरूप मानते थे। वह योग से उत्पन्न हुई हैं। यह यह योग ही है जो कि बुरे कर्मों का रूपांतरित कर देता है और गुप्त योग्यताओं और क्षमताओं को बाहर निकालता है। यह अष्ट सिद्धियों, आठ पूर्णताओं और नवनिधियों, नौ प्रकार की संपदाओं को भी बाहर निकालता है। योग किसी को अहंकार से आत्मविश्वास, दब्बूपन से से नम्रता, निर्भरता से परस्पर निर्भरता, स्वतंत्रता की लालसा से असीमितता की पहचान और सीमित अधिकार से संपूर्णता के अधिकार एकाधिकार तक जाने में सहायता कर सकता है। जो लोग देवत्व के प्रति विश्वास में कमी पाते हैं अपनी क्षमताओं में, तब वे असुरक्षा के गहन भाव से गुजर गुजर रहे होते हैं। वे कुछ ऐसी चीज़ों पर भरोसा करते हैं जो कि निश्चित नहीं है। इसके अंत में खिन्नता से भर उठते हैं। अनिश्चितता ही स्थिरता की लालसा की कारक है। हमें अपरिवर्तन पर विश्वास और परिवर्तन को स्वीकार करना होगा। यह ऐसा है जैसे सत्य को असत्य और असत्य को सत्य समझना। वास्तव में सभी क्लेश असत्य हैं, प्रसन्नता ही सत्य है। एक समझदार आदमी जानता है कि प्रसन्नता सत्य है जबकि अप्रसन्नता असत्य है, क्योंकि यह स्मृति द्वारा प्रभावित है। जब हम सब कुछ एक स्वप्न की तरह देखते हैं तब हम अपने प्रकृति, प्रेम, उल्लास और शांति का पालन करते हैं। हम तब समझते हैं केवल धन ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि मूल्य, अपनेपन का एहसास, प्रेम और सेवा भाव अधिक अधिक महत्वपूर्ण है। पैसा ही सब कुछ नहीं होता, रिश्ते नाते ये सब कुछ होते हैं, लेकिन आज के अंधे युग में इंसान को ये कुछ भी समझ नहीं आता। बस सबको दिखाई देता है पैसा कि पैसा है तो सब कुछ है, नहीं तो कुछ भी नहीं है। अगर पैसा है तो इंसान सगे रिश्तों को निभा लेता है, अगर पैसा नहीं है तो दूर के रिश्तों को भी नमस्कार कर देता है और नहीं निभाता है। धन्यवाद।